ठीक है, मैं एक टेक्निक आपको बताता हूं कि rahu क्या होता है। जब rahu है ना, rahu का टेक्निक आज बताता हूं और केतु का भी है ऐसा। और kalpurush kundali इतनी इंपॉर्टेंट है कि आप सोच भी नहीं सकते, इससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। kalpurush kundali बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी इसी चार्ट को हम दोबारा डिस्कस करेंगे, ठीक है। इन्होंने पूछा है चाइल्ड बर्थ का कब है, ठीक है, सवाल हम निकालेंगे चाइल्ड बर्थ का। और हमने, आपको याद होगा, हमने किसी का शादी का भी निकाला था, तो शादी का निकाला था तो वो सिचुएशंस अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग सेम जा रही है जैसा हमने कहा था। शायद हमने उसमें ये कहा था कि फरवरी में किसी के साथ मिलना हो सकता है और मई में आसपास शादी है ना, तो बातें वैसी ही जा रही हैं मोस्ट प्रोबेबली, मुझे लगता है वो हमारा प्रेडिक्शन बहुत सही हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा तो मैं बताऊंगा आप लोगों को, ठीक है। तो टेक्निक क्या है, देखो rahu और केतु, केतु ना, केतु लिखता है, पता है, केतु लिखता, लिखना चाहता है। केतु कम बोल करके कम शब्दों में ज्यादा बता देता है, कम शब्दों में ज्यादा बता देता है। rahu जितना होता है ना उससे ज्यादा बोलता है। और rahu लिखना नहीं चाहता है, rahu याद करना चाहता है। सबसे इंटेलिजेंट जो प्लेनेट है ना, मोस्ट इंटेलिजेंट प्लेनेट, सब में इंटेलिजेंट जो प्लेनेट है, वो कुछ एक प्लैनेट्स हैं जिनको ऋषि पराशर जी ने कहा है कि इंटेलिजेंट है, ये प्लैनेट बहुत इंटेलिजेंट है ना, मरकरी हो गया, जुपिटर हो गया, है ना। तो उसमें rahu को जगह दी गई है कि Rahu is the most intelligent planet, ठीक है, क्योंकि rahu के पास सिर्फ धड़ वो है, सर है, rahu के पास सिर्फ सर है, सिर है मतलब, तो उसके पास सिर्फ दिमाग है, वो बहुत कुशाग्र बुद्धि का है। तो Rahu in tenth house, Rahu in लगना है, वो सबसे इंटेलिजेंट लोग होते हैं जीवन में। तो rahu इंटेलिजेंट है, वो याद रखता है चीजों को, लिखता नहीं है वो। ऐसे बच्चे जो लिखने में अवॉइड करते हैं ना, rahu का प्रभाव बहुत ज्यादा है उन बच्चों पे, उनके जीवन पे, क्योंकि वो सिर्फ याद रखना चाहते हैं। ऐसे बच्चे जो एग्जाम से पांच दिन पहले पढ़ते हैं और क्लास में टॉप कर जाते हैं, वो rahu है।
केतु मरकरी कॉम्बिनेशन राइटर बनाता है, Rahu Mercury combination multiple language सीखने वाला, बहुत सारी चीजों को ग्रेस्प करने वाला बनाता है। केतु मरकरी लिख, लिखने वाला बच्चा, राहु मरकरी याद रखने वाला बच्चा, रटने वाला, पकड़ने वाला चीजों को, ठीक है ना। तो आपकी कुंडली में राहु किस भाव में है उसको देखिए। मान लीजिए किसी का राहु टेंथ हाउस में है, कोई भी राशि है, कोई भी राशि है, ठीक है। यार विकास त्रिपाठी जी आपका तो बैकग्राउंड बड़ा सही है यार, मैं, मुझे भी ऐसा बैकग्राउंड लगाना है। ये बैकग्राउंड लगाया है या मतलब बनाया है?
ठीक है सर। लग नहीं सर ल, बनाया नहीं है, लगाया है।
<laughs> बढ़िया है, एकदम लग रहा है लाइब्रेरी खोल रखी।
मैं आपको भेजूंगा सर।
चलिए ठीक है, गुड। अच्छा, तो राहु जिस भाव में है ना, कालपुरुष कुंडली में देखो वो कौन सी राशि पड़ती है। जैसे राहु दशम में है तो देखो कि कालपुरुष कुंडली में दशम में कौन सी राशि है, कैप्रिकॉन। अब जो भी प्लेनेट कैप्रिकॉन में बैठा हुआ है आपके चार्ट, राहु का पूरा इंपैक्ट जाएगा उसके ऊपर। और अगर वो नीच का हो गया वहां पे, जैसे राहु टेंथ हाउस में बैठा हो तो कैप्रिकॉन में अगर डेबिलेटेड जुपिटर है, it's really problematic, child birth के प्रॉब्लमेटिक, नॉलेज, ऐसे लोगों को बहुत केयरफुल रहना चाहिए कि आप गलत नॉलेज पास, पास ऑन ना करें। बच्चों का प्रॉब्लम, हाँ फॉरेन से कनेक्शन बना सकता है, वही जुपिटर राहु जो मैं बताता रहता हूँ। ऐसे लोग दूसरों के से प्रभावित होते हैं और लाइफ में बहुत मटेरियलिस्टिक हो जाते हैं या गलत रास्ते पे चल पड़ते हैं। अगर आपका राहु टेंथ हाउस में है और जुपिटर कैप्रिकॉन में, चाइल्ड का प्रॉब्लम वहां आ जा, आ सकता है। राहु एक बड़ा गलत प्लेसमेंट हो जाएगा यहाँ। इसी तरीके से राहु लगन में बैठा हो और शनि एरीज में बैठा हो, क्योंकि एरीज में सैटर्न डेबिलिटेड हो गया, तो वो सैटर्न के लिए, सैटर्न से रिलेटेड जीव के लिए, सैटर्न जिस भाव का लॉर्ड है उसके लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक जरूर हो जाता है। अपना एक मतलब पल्यूट करता है राहु, उसको पल्यूट कर देता है। अब राहु सैटर्न, आदमी मटेरियलिस्टिक है या आदमी फॉरेन के लिए ठीक है, क्योंकि Saturn is karma, Rahu is foreign, वो उन मतलब राहु का इन्फ्लुएंस सैटर्न पे आएगा, कर्मा पे आएगा, और सैटर्न जिस भाव का लॉर्ड है और सैटर्न एरीज में बैठा हुआ है तो हेड से रिलेटेड दिक्कतें देगा उसको, मैलेफिक इन्फ्लुएंस वो राहु पल्यूट कर देगा उस एरीज में बैठे हुए सैटर्न को।
ठीक है। rahu बारहवें भाव में बैठा हो और मरकरी मीन राशि में बैठा हुआ है, ऐसा आदमी ठीक है, वो बहुत सारी चीजें सीखना चाहता है जीवन में, मल्टीपल लैंग्वेज या मल्टीपल डिग्री, डबल डिग्री या, लेकिन वो आदमी भ्रमित बहुत है, उसके ऊपर सोशल मीडिया का, उसके ऊपर उसकी बुद्धि पे rahu का प्रभाव है। इजी वे में चालाक प्रवृत्ति वो देगा उसको, लेकिन भ्रमित भी करेगा उसको जीवन में, पॉल्यूट करता है मरकरी को वहां पे। Foreign friends, foreign languages, foreign things सीखने के लिए वो अच्छा है, ठीक है, लेकिन लिविंग बींग्स जैसे बुआ हो गया, मैटरनल अंकल हो गया, उनके लिए खराब है। rahu बारह में और मरकरी मीन में बैठा हो तो। rahu मान लीजिए किसी का पंचम में बैठा हो तो देखो कि लियो में कौन से प्लैनेट बैठे हुए हैं। जो अभी जो चार्ट था क्या था, rahu पंचम में है और लियो में देखना है कि प्लैनेट कौन से, वहां पे सन है, मार्स है, मरकरी है, ये सब है, वीनस है। तो rahu का इन्फ्लुएंस जाएगा टेंथ हाउस में, बहुत प्रोमिनेंटली जाएगा। ये भी एक फैक्टर था उनके फॉरेन में काम करने का कि क्योंकि टेंथ लॉर्ड पे rahu का इन्फ्लुएंस आ रहा है। क्यों? क्योंकि rahu पंचम में है तो हम लियो को देखेंगे कि लियो कहां पर पड़ता है, उसके ऊपर कौन से प्लेनेट है। तो मैंने कहा था rahu सन पॉलिटिशियन से लिंक, हाई वीआईपी लोगों से लिंक, लेकिन आंखों में दिक्कत, फादर को health issues. Rahu Venus foreign currency, Rahu foreign है, टेंथ हाउस कर्मा है, तो वो rahu का इन्फ्लुएंस उसके कर्मा पे जा रहा है, लेकिन लियो नेचुरल फिफ्थ हाउस है ना, है ना, और rahu पंचम में बैठा, तो इसको चाइल्ड में प्रॉब्लम आएगा ना, इसको फेम दे सकता है rahu. rahu सन वो एक हाइप दे देता है एकदम। rahu सन का कॉम्बिनेशन आपको मिलेगा पॉलिटिशियंस के चार्ट में, मैंने कहा लिंक्स देता है वो वीआईपी लोगों से। rahu सेवेंथ हाउस में बैठा हो और लिब्रा में कोई प्लान बैठा हो, लिब्रा में देखिए कौन सा प्लान बैठा हो, उसके ऊपर rahu का इन्फ्लुएंस जाता है, rahu अपना इन्फ्लुएंस दिखाएगा उसको। rahu फोर्थ हाउस में बैठा हुआ है तो देखो कर्क राशि में कौन सा प्लान बैठे हुए हैं, वो जिस भी भाव के लॉर्ड हैं तो जो जो कारक तो रखते हैं उसमें rahu का इन्फ्लुएंस जाएगा। ये kalpurush kundali का rahu का टेक्निक है।
ऐसे भी चीजें देखी जाती हैं। rahu लगन में हो और सूर्य एरीज में, सूर्य एरीज इतना दिक्कत वाला, मतलब इतना ज्यादा बेनिफिशियल नहीं है। अब किसी का rahu लगन में नहीं है लेकिन सन एरीज में है तो वो सन के कारक तो सन से रिलेटेड चीजों के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन जब rahu लगन में है और सन एरीज में बैठा हो तो सन के अंदर rahu का इन्फ्लुएंस है। यानी कि आप ये देखिए कि मैं क्या कर रहा हूं, पहले हम कालपुरुष कुंडली फिर भाव पकड़ रहे थे, अब हम भाव पकड़ रहे हैं फिर कालपुरुष कुंडली देख रहे हैं साथ साथ। rahu छठे भाव में हो तो वर्गों में जो प्लैनेट बैठेगा ना उसके ऊपर rahu का इन्फ्लुएंस है। अब वर्गों में मरकरी बैठ जाए तो हाईली इंटेलिजेंट पर्सन, क्योंकि एक तो मरकरी एग्जॉल्टेड है, ऊपर से rahu का इन्फ्लुएंस आ गया उसके ऊपर, तो डिजीज भी देगा तो मरकरी वाला डिजीज देगा वो rahu, ठीक है ना। rahu अगर, एक सेकेंड यार, rahu सेकंड हाउस में हो तो टॉरस जरूर देखिए। सेकंड हाउस आपका खाने का है। अब मान लीजिए मून बैठा हो टॉरस में, rahu सेकंड हाउस में, मून बैठा हो टॉरस में। मैंने कहा था कि जब आप फूड का सिग्निफिकेशंस का बात करते हैं तो सेकंड हाउस एंड मून आता है। जब आप करेंसी और पैसे का बात करते हैं तो सेकंड हाउस और वीनस आता है। अब रिजल्ट डिफरेंट हो जाते हैं। कैसे कि rahu सेकंड हाउस में बैठा, वीनस टॉरस में बैठा, तो वीनस के ऊपर rahu का इन्फ्लुएंस जाएगा, इजी मनी, शेयर मार्केट या फॉरेन करेंसी, वो सब। पत्नी वीनस वाइफ है तो पत्नी के ऊपर वो rahu का इन्फ्लुएंस थोड़ा आप उसको प्रेडिक्ट करेंगे। rahu सेकंड हाउस में, मून टॉरस में, क्या करेगा? फूड से रिलेटेड हैबिट्स देगा, ज्यादा ज्यादा कोल्ड ड्रिंक्स या कॉफी पीना, है ना, ज्यादा बहुत ज्यादा सोच विचार करना, वो सब इन्फ्लुएंस आएगा मून के ऊपर। फूड से रिलेटेड कुछ rahu यहाँ पे उसको ऑब्सेशन दे सकता है, फूड से रिलेटेड टिपिकल हैबिट्स दे देगा, ठीक है ना। इस तरीके से भी देखा देख, देखते हैं rahu के इन्फ्लुएंस को।
कि rahu जिस भाव में गया, अब देखिए मैं आपको एक चीज बताता हूं, rahu अष्टम भाव में बैठा हो और चंद्रमा नीच का हो जाए, that is a very problematic situation, that is a problematic placement for moon. क्या करता है rahu मून? आदमी को उलझा के रखता है, ओवर थिंकिंग देता है, ओसीडी देता है, प्रॉब्लम देता है मदर को, साइकोलॉजिकल इश्यूज देता है। rahu फोर्थ हाउस में हो, मंगल कर्क में हो, तो it's the worst placement chart में, क्योंकि एक तो rahu फोर्थ में है, मंगल नीच का हो गया, क्योंकि कर्क राशि देख रहे हैं ना, कर्क राशि में मंगल नीच का हो गया। rahu सिक्स्थ हाउस में हो, वीनस वर्गो में हो, प्रॉब्लमेटिक है आपकी मैरिड लाइफ के लिए, आपके पत्नी के स्वास्थ्य के लिए, पॉल्यूट कर देगा rahu. Rahu सेवेंथ हाउस में हो, सन लिब्रा में हो, वर्स्ट पोजीशन आपके फादर के लिए, आपके, आपके खुद के वैवाहिक जीवन के लिए। ठीक है ना? समझ में आया टेक्निक rahu का क्या हो रहा है?
सर इसे अगर वाइस वर्सा कर दे तो भी सेम इफेक्ट होगा, जैसे आपने बताया कि rahu फोर्थ हाउस में और मार्स कर्क में हो, इसका उल्टा अगर हम कर दें कि rahu कर्क में हो और मार्स फोर्थ हाउस में हो तब भी सेम इफेक्ट होगा।
हम्म, वो तो rahu वाला टेक्निक है, बिल्कुल। हम सुपरइम्पोज करते हैं kalpurush kundali को, हम सुपरइम्पोज करते हैं।
ओके।
राशि जो बनता है ना, ऐसा क्यों है, लोगों को समझना चाहिए कि what is why I am saying like this. ये टेक्निक कहां से आया? आया कहीं से नहीं है, मैं कोई वो नहीं हूं, कहीं पे लिखा हुआ है, वहां से टेक्निक बनाया हूं मैं, ऑब्जर्व किया हूं, लॉजिक्स बताता हूं। ये जो है ना, this is, this is the kalpurush kundali, ये kalpurush kundali है ना, दिस इज rahu शिखी चक्र, दिस इज कॉल्ड rahu शिखी चक्र। राशि जो बनता है ना, राशि, that is from Ra from Rahu and she from Shikhi, Shikhi means Ketu. तो जो राशि चक्र, ये जो बारह राशियां हैं, दैट इज rahu शिखी चक्र। राशि जो बनती है वो rahu और केतु से निकली हुई चीज है।
दैट्स वाई Rahu का प्लेसमेंट लगन कुंडली और कालपुरुष कुंडली के हिसाब से वहां पे कौन सा प्लेनेट आएगा उसका बड़ा इंपैक्ट जाता है। वो केतु के लिए भी लगता है। मैंने जो टेक्निक बताया था, rahu फिफ्थ में हो, ठीक है, तो सन को देखो, अगर सन का संबंध टेंथ हाउस और लग्नेश से है तो एक बहुत बड़ा राजयोग है। तो अपना पिछला चार्ट देखा जो एक फॉरेन सर्विसेज का है, जो आईएएस क्लियर किया हुआ है, rahu पंचम में है, सूर्य मंगल टेंथ हाउस में लियो में बैठे हुए, तो वो वहां पे टेक्निक काम किया। बहुत सारे लोगों को उस समय बड़ा, क्योंकि क्या होता है लोग ट्रेडिशन वे में सोचते हैं, कभी आउट ऑफ द बॉक्स सोच नहीं पाते, क्योंकि ज्योतिष लोगों को चुनती है, लोग ज्योतिष चुनने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे लोग सारा दिन यूट्यूब फेसबुक और उसमें रहते हैं, और वहां पे जो अच्छे अच्छे आर्टिकल लिखते हैं उनको समझते हैं बहुत बड़े शहंशाह हैं ये लोग, लेकिन कुछ सीख नहीं पाते क्योंकि वो ज्योतिष के पास जा रहे हैं। ज्योतिष जिसके पास आनी होती है ना उसको बहुत कुछ सिखाती है, बहुत कुछ देती है उसको। मैंने कहा ना ज्योतिष माँ है, आप एक स्टूडेंट बोला बहुत अच्छा मुझे लगा सर ज्योतिष माँ है, है ना, रिस्पेक्ट करेंगे ज्योतिष का, ज्योतिष बहुत कुछ देती है। आप समझना है डी वन, मैंने कहा डी वन डी नाइन को समझ जाओ इस उम्र में तो बहुत बड़ी बात है। वीडियो बनाने में कुछ नहीं जाता, ज्ञान बांटने में कुछ नहीं जाता, चार बातें में बोलने पर वो प्रैक्टिकली काम करे किया तब ना बात बने। फिक्सिंग तो आप कुछ भी कर रहे हैं ज्योतिष में। तो इसीलिए जो rahu शिखी चक्र है ना, राशि चक्र है, तो rahu केतु का प्लेसमेंट लगन कुंडली में कहां पर है और कालपुरुष कुंडली को ब्लेंड हम करते हैं जब, तो उसमें से बहुत सारी चीजें पता चलती है कि एक्चुअली में rahu केतु काम कैसे करते हैं। केतु एक ऐसे प्लेनेट है जो बहुत एक बड़ा ऐसा कनेक्शन शो करता है ना, जो बड़ा टेलीपैथिक, ऐसा लगता है कि वी आर यार सोल कनेक्शन है, छोड़ना नहीं है मतलब इस, इसके साथ, वो वाला कनेक्शन केतु देता है। आप कनेक्ट हो जाते हैं आप लोग, आप रोते हैं वहां पे लेकिन फिर भी आप वहीं रहना चाहते हैं। लवर है बहुत डिसरिस्पेक्ट करता है लेकिन फिर भी उसी के साथ रहना, वो जो देता है ना वो केतु देता है, वो चीज कनेक्शन एक, लड़ना झगड़ना फिर रोना साथ में बैठ के।
सर।
तो अभी हमने क्या कहा, rahu सेकंड हाउस में हो तो टॉरस में देखो कौन से प्लेनेट है। और मैंने सबसे ज्यादा ये कहा कि डेबिलिटेड अगर कोई हो गया, जैसे rahu टेंथ हाउस में है और कैप्रिकॉन में जुपिटर बैठ गया, तो वो जुपिटर के लिए बहुत गंदा प्लेसमेंट है, वो उसको पल्यूट कर देता है। मून मैंने कहा वृश्चिक, rahu अष्टम में हो और मून वृश्चिक राशि में बैठा हो, मून को पोल्यूट कर देगा, आपके थॉट्स को पोल्यूट करेगा, आपकी मदर की हेल्थ को खराब करेगा, आपका खाना पीना उसको पोल्यूट करेगा।
ठीक है, मार्स कर्क राशि में बैठा है और rahu फोर्थ हाउस में बैठा है। मान लीजिए किसी का rahu फोर्थ हाउस में बैठा है तो कर्क राशि में कौन से प्लैनेट बैठे हुए हैं वो उनको देखिए, rahu का इन्फ्लुएंस जाएगा उनके ऊपर आपके बर्थ चार्ट में। और अगर वहां पे नीच का मंगल बैठ गया तो मंगल के लिए खराब है प्लेसमेंट, ठीक है ना?
सर मेरा एक क्वेरी है।
ना। हाँ बोलिए।
सर अभी आप rahu सेकंड हाउस में था तो बता रहे थे वीनस को देखना इजी मनी, तो सर बहुत से लोग पूछते हैं उनके पास पैसा होगा कि नहीं या कितना होगा, तो ये कैसे देख सकते हैं, इसके योग बता सकते हैं आप? अक्सर लोगों का ये सवाल होता है पैसा होगा मेरे पास।
नरेंद्र मोदी जी का चार्ट मैं ठीक है अभी बता रहा हूं आपका, ठीक है, लेकिन मैं कुछ
जी।
नरेंद्र मोदी जी का चार्ट स्कॉर्पियो असेंडेंट है या लिब्रा असेंडेंट है, इस टेक्निक से पता चल जाएगा। rahu सिक्स्थ हाउस में बैठा हुआ है तो वर्गो में देखो कौन से प्लेनेट है, आपको पता चल जाएगा वो आदमी कैसा है, वो क्या कर रहा है। वर्गो में कौन बैठा हुआ है, सन मरकरी वर्गो में बैठा हुआ है। मैंने क्या बोला कि सन और मरकरी दोनों को इन्फ्लुएंस करेगा वो rahu. तो rahu छठे में है, सन मरकरी वर्गो में बैठा हुआ है, तो rahu का इंपैक्ट जा रहा है ना सूर्य के ऊपर, मरकरी के ऊपर। पॉलिटिशियन है ना, बताया ना अभी पहले शुरू कि rahu छठे में हो सन वर्गो में हो, ऐसा बताया ना। या मतलब rahu जिस भाव में बैठा हो, kalpurush kundali में सन उसमें बैठा हो, तो एक कनेक्शन देता है, वीआईपी कनेक्शन या पॉलिटिशियन। तो rahu छठे में है, सन वर्गो में है, लिब्रा लगन है नरेंद्र मोदी जी का। जो स्कॉर्पियो लेते हैं वो यूट्यूब से फिक्सिंग करने में कुछ नहीं जाता है,
सर सेम केतु पे भी लगाएंगे, केतु जिस राशि में बैठा है, आ, किस घर में बैठा है।
बताता हूँ बिल्कुल, उसका टेक्निक थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। मरकरी देखिए वर्गो में बैठा हुआ है, इस आदमी का rahu का इन्फ्लुएंस पूरा मरकरी पे जा रहा है। वाणी देखिए, बुद्धि देखिए, और ट्वेल्थ हाउस में है सन, मरकरी, मरकरी ट्वेल्थ लॉर्ड है, तो फॉरेन, फॉरेन में सबसे ज्यादा पॉपुलैरिटी है। लोग कहते हैं विदेशी घूमते रहते हैं, rahu का इन्फ्लुएंस जा रहा है। तो ये टेक्निक है। और बहुत सारे जब मैंने वो rahu का टेक्निक उनको बताया तो कुछ लोग तो ये कहते हैं आई डोंट एग्री, ये आपका टेक्निक है। जलन और ईर्ष्या जो है आदमी को सीखने नहीं देती। और बहुत सारे फिर ये होता है कि आपको, मैंने कहा ना, बहुत अच्छे अच्छे एस्ट्रोलॉजर्स हैं यूट्यूब पे, लेकिन उनके वीडियोस के जो व्यूज हैं वो सिर्फ कुछ सौ में है, है ना, कुछ सौ में, चार से पांच सौ। लेकिन वो बड़े लकी लोग हैं जो उनके वीडियोस को देख रहे हैं। ज्योतिष ने उनको चुना हुआ है। भीड़ वहीं होती है जहां पे रियलिटी से दूर होती है चीजें, और क्योंकि ज्योतिष ही आप ये खुद चुनती है कि नहीं मुझे नहीं जाना है, तो वो कहीं और ही भटकते रहते। लोग गुरुओं के नाम पे कहीं और ही भटके हुए। मैंने एक रिसर्च किया आसाराम के गुरु जो जिनके जो उनको बड़े कट्टर हैं आज भी, चंद्रमा से या लगन से नाइन्थ हाउस में या जुपिटर के ऊपर rahu का इन्फ्लुएंस है उनके सबके। तो कई बार मेरे पास आते हैं ना, वो कहते हैं सर हमने दीक्षा ली है, तो मैं देखा अरे rahu, मैं कहा किससे, उनसे लिया है क्या? बोले हाँ सर। मैं कहा ठीक है कोई बात नहीं, ठीक है, वो उनका समय था, उन्होंने भोगा उसको। आज वो जो समय है जो भोग रहे हैं वो भी उनका समय है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मैं एक जनरल बात बता रहा हूँ कि कोई चीज नहीं आनी है किसी को, वो ऐसी हरकतें करता है। लोगों को इजीली से ये कि अच्छा यहाँ बैठा है, क्योंकि जब वो थोड़ा डीप में जाते हैं तो डरने लगते हैं, अरे यार ये समझ ही नहीं आ रहा है, अरे ज्योतिष ऐसा है क्या? तो ज्योतिष आसान है क्या? किसी का पास पेरेंट्स ऐसे देख दोगे क्या, दो ये किताबें पढ़ के या जो यहाँ ना बड़ी।
सर क्या इस चार्ट में जो जॉब है वो कंसिस्टेंट होगी या इसकी मैरिड लाइफ कंसिस्टेंट होगी या इसके बच्चे का जो है वो प्रॉब्लमेटिक नहीं होगा? सर इसमें चीटिंग इन्वॉल्व है चार्ट में।
देखिए मैं आपको एक चीज बताता हूँ। पहली बात, सैटर्न मून rahu का ट्राइन कनेक्शन वो मैनिफेस्ट हो रहा है फॉरेन सर्विसेज से, तो ट्रैवल तो रहेगा, देखो फ्लक्चुएशन रहेगा, यहाँ रहेगी वहां रहेगी,
वो चीटिंग भी है ना सर, सैटर्न मून और rahu चीटिंग का बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन बनता है सर।
नहीं रुक जाइए, नहीं रुक जाइए, है ना। क्या होगा कि मैरिड लाइफ को थोड़ा कम भोग पाएंगे।
सर
क्यों? क्योंकि ट्रैवल में है, यहाँ से वहां, यहाँ से वहां, वो सब चीजें हैं, ठीक है। चाइल्ड बर्थ में प्रॉब्लम है, वो हम अभी टाइम निकालेंगे कि कब होगा, आप सब लोग निकालेंगे, मैं भी निकालूंगा, आपके सामने निकालेंगे और वही मैं उनको बताऊंगा जा।
ठीक है, बात है टेक्निक rahu की मैं बताया, और cheating is a different subject, हम उसको नहीं ऐसे नहीं बोल सकते चीटिंग नहीं है चार्ट में, ऐसा नहीं होने वाला है, कुछ और वे में कुछ चीजें होंगी, वो मैं समझ गया, वो मैं अभी एक्सप्लेन करेगा, बट वो पार्ट हमें नहीं टच करना चाहिए, क्योंकि पहली बात तो कोई आपको कंफर्मेशन नहीं देगा, कंफर्मेशन नहीं देगा।
जी सर, जी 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 जी, देगा नहीं, वो वो देगा नहीं।
हाँ,
और देखो कि सर, जो अगर अगर कार्मिक, अगर हम इस चार्ट के कार्मिक व्यू में जाएं तो twelfth from Ketu sir problem तो आएगी, मेजर इशू तो आएगा, जॉब में भी आएगा सर, देखना आप इसकी जॉब में भी प्रॉब्लम आने वाली है। आज आज इसको झंडा, इसका झंडा आज चढ़ा है तो वो उतरेगा भी
ऐसा इसलिए भी है क्योंकि जो टेंथ लॉर्ड है ना, जो सन है, वो लोएस्ट डिग्री भी है, तो वो आ
सर। हाँ। मैं मैं सर, हाँ, ये यहाँ पे कार्मिक बॉन्डेज है इसमें चाप चार्ट में।
ठीक है। तो बात हो रही है rahu की, rahu का टेक्निक है, इसको समझिएगा। और जिस भी चार्ट में आपको ऐसी चीजें दिखती हैं, हमने क्या किया, भाव पकड़ा और फिर उसके कालपुरुष कुंडली का देखा कि उसमें कौन से प्लान बैठे हुए। क्यों मैंने कहा, क्योंकि राशि जो बनता है, राशि चक्र, दैट इज जो राशि जो वर्ड्स हैं, दैट इज rahu शिखी, रा, rahu का रा और शिखी का शी, राशि बनता है, और ये पूरा चक्र है। और rahu केतु हमेशा रेट्रोग्रेड का, उसका बहुत बड़ा मिस्ट्री है। तो और आपका पास्ट लाइफ हो गया, आपका इस लाइफ हो गया, rahu केतु बहुत इंपॉर्टेंट है, उनके डिस्पोजिटर, उनका कालपुरुष कुंडली से क्या लिंक बनता है, वो सारा चीजें हैं, है ना। बहुत सारे भूतादि योग बनते हैं, भूतादि है ना, भूतादि मतलब भूत मतलब पास्ट, ये आदमी अपनी पास्ट की मेमोरीज या पास्ट की एनर्जी से बहुत पीड़ित है इस बार, वो भी हम rahu केतु से देखते हैं, because they are always retrograde,
जी सर, मैं ये बात बोलना नहीं चाहता था, आपने सर बोल दी कि वो जो वो कनेक्शन है आ गया, बस बन गई बात। वो वो आप पहुंच गए, आपने सर वो बता दी क्लास को, मैं ये बोलना नहीं चाह रहा था।
ठीक है ना। तो आदमी अपनी पास्ट की बात, एनर्जी से, पास्ट की यादों से बहुत पीड़ित हो जाता है, तो उसमें rahu और केतु का बहुत बड़ा रोल रहता है। वो जब हम धीरे धीरे अभी सीखेंगे तो मैं हर बार एक कुछ rahu केतु, rahu केतु के ऊपर पूरा किताब लिखा जा सकता है, उनको कैसे हम करते हैं, कैसे बड़े बड़े पॉलिटिशियंस के साथ में rahu चार्ट क्यों है, मतलब इस संसार में ये rahu है, ये पूरा संसार इट्स rahu, हर जगह rahu का इन्फ्लुएंस है, जितने चकाचौंध है सब rahu है, और जितना कहीं साइलेंट बैठा हुआ आदमी है वो केतु है। इवन बहुत सारे लोग प्रिटेंड करते हैं दे आर लाइक केतु। अब rahu छठे में बैठा है नरेंद्र मोदी जी के चार्ट में, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के चार्ट में, केतु वर्गों में बैठा हुआ है, है ना। तो वो केतु जो स्पिरिचुअलिटी है ना, उसमें भी rahu का इन्फ्लुएंस जा रहा है कि एकांत में तो हूं मैं, ध्यान तो लगा रहा हूं, लेकिन फोटो आना चाहिए। वो ठीक है, जरूरी है, rahu की दुनिया है ना, इन्फ्लुएंस करना है लोगों को, माइंड को, या तो, तो चलता है, सब चलता है, कोई दिक्कत नहीं। इस समय लोगों के पास मोदी जी से बेटर ऑप्शन कोई है नहीं। मैं किसी का समर्थक नहीं हूं, लेकिन bring me a better chart than Modi, या bring me a better option than Modi, I will choose. ये मेरा एक पर्सनल वो है, लेकिन मैं किसी का मतलब ना तो मैं बीजेपी का हूँ ना कांग्रेस का, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि चीजें ऐसी क्यों हो रही हैं। जो साधु है, साधु है कोई, तो वो केतु है, वो कहीं एकांत में है, और जितना जो दुनिया के चकाचौंध में इन्वॉल्व हो जाए, चाहे वो आपका बॉलीवुड है, हॉलीवुड है, जितना मीडिया है, सब वो rahu है। आप लोग सारा दिन फेसबुक पे रहते हैं, यूट्यूब पे सारा दिन वीडियो सीखते हैं, astrology सीखते हैं, दैट इज rahu जुपिटर या rahu मरकरी। हाँ देख लीजिए आप, मून पे rahu का इन्फ्लुएंस है, ठीक है ना। तो हम सब लोग तो rahu जीते हैं यहाँ पे। एक्चुअली rahu का बड़ा कनेक्शन है दुनिया को जीवन देने में। rahu का बारह अवतार आज आप जब पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। हालांकि इस दुनिया में अगर चलना है तो rahu से चलिए, छा जाएंगे आप। इसका rahu स्ट्रांग होता है ना, वो बड़ा शातिर होता है वो आदमी। इस देश में जितने सबसे ज्यादा कामयाब लोग हुए हैं, बिजनेसमैन है, प्रोफेशन है, पॉलिटिशियन है, वो सब rahu की वजह से हुए हैं। शरीफ आदमी नहीं दुनिया पर राज कर सकता, चालाक आदमी दुनिया को जीतता है। चालाक बनना है तो rahu चाहिए। जिसका rahu प्रोमिनेंट होता है तो, तो उसको कभी कभी घमंड लगता है, साला मैं ऐसे इतना चालाक कैसे हो सकता हूँ, उसको लगता है ऐसा। तो rahu ठीक है, खैर।
सर rahu केतु पे एक बुक है मानिक चंद जैन जी की,
हम्म, हाँ है,
उन्होंने, हाँ जी, वो मतलब ब्रिलियंट बुक है सर। अगर rahu केतु को किसी ने पढ़ना है ना तो उनकी बुक पढ़ ले, आप सब समझ में आ जाएगा वहां पे।
हम्म
लेकिन वो ट्रॉपिकल पे है, ट्रॉपिकल जोडियक करते हैं वो, साइडरल नहीं करते, तो उसमें थोड़ा सा फर्क तो आएगा वो।
हम्म, हाँ मेरे पास है वो,
हाँ वो ट्रॉपिकल करते हैं, लेकिन उनका एक्सप्लेनेशन ब्रिलियंट है सर।
हम्म, है मेरे पास वो किताब, उनकी
दो बुक्स हैं उनकी सर, एक तो बहुत टफ है, एक तो बहुत टफ है, वो तो, वो तो मैं बोल ही नहीं रहा, मैं, मैं सिंपल वाली बोल रहा <laughs> जी सर।
दो बुक्स है। हम्म, पर ये टेक्निक्स वहां नहीं मिलेगा आपको, है ना। <laughs> वो टेक, ये टेक्निक्स नहीं मिलेगा, लेकिन ये टेक्निक्स बहुत काम करता है। अब हम बात करते हैं केतु की, ठीक है।